कितनों वहाँ डबल इंजन के सरकार बने, ना कोई इंडस्ट्री उद्योग गया, ना कोई वहाँ बढ़िया यूनिवर्सिटी खुला, ना कोई कॉलेज खुला। शराब बंद हुआ, शराब हर गांव में सप्लाई हो रहा है, हर जिला अनुमंडल में जा रहा है। nitish kumar जी कदम उठाते हैं लेकिन सक्सेस नहीं होता है। मिलजुल के काम सप्लाई कर दिया जाता है। बहुत काफ़ी बेरोजगारी बढ़ गया है, बिहार में नहीं पूरा देश में बेरोजगारी बढ़ा है। मोदी जी कहे थे कि डबल इंजन का सरकार बनेगा तब बिहार यूपी में पहले बेरोजगारी हम खत्म करेंगे। ना उत्तर प्रदेश में एगो इंडस्ट्री उद्योग गया, ना एगो एगो बिहार में गया। सबसे बड़ा
मैं सरिता कुमार और आप देखें sm news. आज हमारे साथ है Kundal Patel, जो कि बहुत बड़े सोशल एक्टिविस्ट हैं। आज हम इनसे जानना चाहेंगे, बिहार में 2020 के इलेक्शन आने वाले हैं। मोदी जी ने कहा था जब उनकी डबल इंजन की सरकार बनेगी तो बिहार में बेरोजगारी खत्म होगी। आप इस पर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हम लोग तो बिहार से बिलोंग करते हैं, दिल्ली से बिहार हम लोग का आना जाना लगा रहता है। अभी कितनों वहाँ डबल इंजन के सरकार बने, ना कोई इंडस्ट्री उद्योग गया, ना कोई वहाँ बढ़िया यूनिवर्सिटी खुला, ना कोई कॉलेज खुला। शराब बंद हुआ, शराब हर गांव में सप्लाई हो रहा है, हर जिला अनुमंडल में जा रहा है। nitish kumar जी कदम उठाते हैं लेकिन सक्सेस नहीं होता है। मिलजुल के काम सप्लाई कर दिया जाता है। बहुत काफ़ी बेरोजगारी बढ़ गया है, बिहार में नहीं पूरा देश में बेरोजगारी बढ़ा है। मोदी जी कहे थे कि डबल इंजन का सरकार बनेगा तब बिहार यूपी में पहले बेरोजगारी हम खत्म करेंगे। ना उत्तर प्रदेश में एगो इंडस्ट्री उद्योग गया, ना एगो एगो बिहार में गया। सबसे बड़ा महत्वपूर्ण बात यह है कि ये 2020 में चुनाव है, हमने सासाराम से बिलोंग करता हूँ। सासाराम के लिए हमने एक आज की समस्या में ऐसा हो गया कि बीजेपी के सांसद से कोई अगर पर्सनल काम छोड़िए, सामाजिक काम के लिए कोई चिट्ठी या किसी पैरवी के लिए जाते हैं तो बीजेपी के एमपी हाथ उठा देते हैं कि हम नहीं लिख सकते, हमको ऊपर से गृह मंत्रालय से या पीएमओ से हमको मना किया गया है, हम की कोई चिट्ठी नहीं लिख सकते हैं। हमारे यहाँ सासाराम में एयरपोर्ट यूपीए सरकार में मीरा कुमार लेके आई थी, वो एयरपोर्ट को ज़मीन अधिग्रहण राज्य सरकार नहीं दे पाया। ना सासाराम एक ऐतिहासिक शहर है, सांस्कृतिक धरोहर है, विश्व धरोहर शेरशाह सूरी का मकबरा है, ना वहाँ कोई मेडिकल कॉलेज। एक अश्विनी कुमार चौबे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं, बक्सर के बगल के सांसद हैं और उनका भी दिनारा क्षेत्र आता है। वो घोषणा किए थे कि राज्य सरकार मेरे को ज़मीन दे, मैं एम्स ऑल इंडिया मेडिकल लगाऊं। सौ एकड़ किसान ज़मीन देने के लिए तैयार है, लेकिन ये डीएम जो था वो बोला कि मंत्री जी ऐसे ही बोल दिए, ऐसा कुछ नहीं है, आप लोग अपना जो कर रहे हैं ज़मीन कागज़ पत्र ले जाइए, कोई नक्शा की जरूरत नहीं है, कहीं एम्स में यहाँ लगने वाला नहीं है, ये सब झूठिया बात होता है। डीएम का बयान है जो कि देवेंद्र पराशर डीएम था उस समय। लेकिन आज ऐसा हो गया है कि सासाराम एक बनारस गया का टक्कर देता है, एक ऐतिहासिक सांस्कृतिक धरोहर है, एक भी बढ़िया वहाँ यूनिवर्सिटी ना स्कूल ना मेडिकल कॉलेज ना मेडिकल एक बढ़िया कोई व्यवस्था वहाँ रहा। रामधनी स्वास्थ्य मंत्री राज्य सरकार में रहा और सदर अस्पताल का इतना स्थिति खराब है, बिहार के कोई भी जिला में चले जाइए बहुत बदतर गत्तर स्थिति है।
केजरीवाल जी एक लाइन एक बोले थे यहाँ पर कि बिहार से लोग पाँच सौ रुपये का टिकट लेके आते हैं, पाँच लाख का इलाज करके जाते हैं। उनका भी क्वेश्चन सही है कहना, क्योंकि बिहार में उस तरह का व्यवस्था नहीं है, शिक्षा में भी अभी उतन, उस तरह का सुधार नहीं है। रोड बिजली भलकुन मुख्यमंत्री जी दे रहे हैं, वो एक बढ़िया व्यवस्था है। मैं छठ पूजा में गया था, रोड बिजली की व्यवस्था हमने देखा बहुत बढ़िया है, लेकिन अभी बहुत चीज़ सुधार करने का ज़रूरत है। सरकार को ठोस कदम उठाना चाहिए कि हर ज़िला में इलाज के लिए बेहतर व्यवस्था, चाहे दो सौ, ढाई, ढाई सौ बेड का हॉस्पिटल बनाना चाहिए, हर ज़िला में होना चाहिए व्यवस्था उस तरह का। लेकिन ऐसा कोई मेरे को लगता नहीं है कि बनारस पटना के बाद कहीं इलाज फिर कहीं बढ़िया होता है। उधर उधर इधर आइएगा, आरा सासाराम सब इधर सब बनारस भाग आते हैं बी एच यू में इलाज कराने के लिए। उधर उत्तरी बिहार से दरभंगा मधुबनी सब भागलपुर आते हैं, वो पटना आते हैं, P, P M C M इलाज कराने के लिए जाते हैं। तो अगर हर ज़िला में बढ़िया बढ़िया हॉस्पिटल होता, बढ़िया बढ़िया मेडिकल कॉलेज होता, तो इलाज कराने के लिए दिल्ली क्यों आते हैं एम्स में, क्यों आते हैं राम मनोहर लोहिया में, क्यों आते हैं यहाँ सफदरजंग में? मैं ये पूछना चाहता हूँ राज्य सरकार से या केंद्र सरकार, मैं कह रहा हूँ कि दरभंगा में एयरपोर्ट बना, सासाराम उससे पहले का एयरपोर्ट निर्माणाधीन रखा गया, लेकिन अभी तक उसका जमीन अधिग्रहण नहीं हो पाया। ना सासाराम को कमिश्नरी बनाया जा रहा है, ना कोई इंडस्ट्री उद्योग गया बिहार के अंदर। nitish kumar जी क्या किस विषय पर वोट मांगेंगे 2020 में? कह रहे हैं सुशासन की सरकार चल रही है, कौन सा विषय पर? मोदी जी को जो मोदी जी लंबा लंबा फेंकते हैं, उतना वो भी फेंक, फेंकने स्टार्ट कर दिए हैं साथ में। इसीलिए तो शिवसेना डाल दिया इनको, दिखा दिया शिवसेना महाराष्ट्र के अंदर। हम कहना चाहेंगे कि राज्य सरकार, सीएम साहब, मुख्यमंत्री जी को हम यही कहूँगा कि अभी से भी कम से कम अपने बात पे कायम होना चाहिए। जो लॉ एंड ऑर्डर है उसको सुधार, और पुलिस प्रशासन जो है कहीं चलते रहती, किसी व्यापारी को, किसी बिजनेस को गोली मार देना, ये भी बहुत काफ़ी है, इस पर भी लगाम लगाना चाहिए। और शासन के सरकार जो है और पूर्ण सरकार होना चाहिए। दिल्ली में केजरीवाल जी एक पुत्री की तरह है, लेकिन फिर भी देखिए शिक्षा की व्यवस्था कितना बेहतरीन है। यहाँ मेडिकल में जाइए कितना देखिए साफ़ सुथरा जगह है। अरे सब पूरा नहीं होता है, लेकिन कुछ तो आप लोग पूरा कीजिए। लेकिन बीजेपी के तरह लंबा लंबा क्यों बोलते हैं मोदी जी? अब मोदी जी झारखंड में भी तीन गो रैली किए, अब राम मंदिर का सहारा लेने लगे। भाइयों बहनों, मैं तो ए, ए, कांग्रेस चाहती तो रास्ता निकाल सकती थी राम मंदिर का, लेकिन हमने कांग्रेस नहीं निकाली, लेकिन हमने तो राम मंदिर अपने अथु में निर्माण के कराने जा रहा हूँ, सारे चीज़ सुप्रीम कोर्ट से मैंने करा दिया। अरे विकास पर आइए ना, विकास, बेरोजगारी देखिए कि कितना देश के अंदर बेरोजगारी बढ़ गया। बेरोजगारी से काफ़ी लोग नौजवान पढ़ लिख के दो नंबर का काम कर रहा है, तो रोजगार मिलता तो काहे लिए वो काम करता। सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोजगारी, शिक्षा, स्वास्थ्य, ये सब व्यवस्था होना चाहिए। आई इंडस्ट्री उद्योग बिहार में आ, आ, यूपी में, यूपी से आप बनारस से पीएम है, आपको बनारस में दस बीस को इंडस्ट्री लगवा दिए हो तो कुछ बेरोजगारी कम हो जाता वहाँ पे। बनारस के आदमी क्यों आता है यहाँ काम करने के लिए, दिल्ली में, महाराष्ट्र में, सूरत में क्यों जाता काम करने के लिए? आप बनारस के सांसद हैं, गुजरात में जाके मीटिंग करते हैं, बड़ा बड़ा उद्योगपति के लिए जाके अहमदाबाद में मीटिंग करते हैं। तो आप अगर भारत का राजधानी दिल्ली है तो दिल्ली में मीटिंग कीजिए ना, गुजरात में ले जाने का क्या ज़रूरत है? तो हम यही विरोध कर रहा हूँ कि कोई भी आपने उत्तर प्रदेश से प्रधानमंत्री बने हैं, आपका आ, तिरसठ की चौंसठ सीट आपका लोकसभा का है, अड़तीस गो में आपको बत्तीस गो तैंतीस गो आपको आ, मिला है, आपको तैंतीस गो रहा हूँ सैंतीस गो सीट अड़तीस गो मिला है आपको, उनतालीस सीट उनतालीस सीट बिहार में मिला है आर जदयू और बीजेपी मिला के। तो अब बिहार का विकास कहिया होगा? लोकसभा का चुनाव आ गया, रेल में इसी तरह पीयूष गोयल जी देखते जा रहे हैं, सारे रेलवे के काम निजीकरण में देते जा रहे हैं धीरे धीरे। तो नौजवान पढ़ लिख के जो बीस लाख उसका माँ बाप खर्चा लगा रहा है वो कहाँ जाएगा? वो प्राइवेट नौकरी करेगा पाँच हज़ार दस हज़ार। फैक्ट्री के इंडस्ट्री में यहाँ पाँच हज़ार दस हज़ार का नौकरी करने के मजबूर है सब दिल्ली के अंदर, हरियाणा के अंदर, यहाँ ऐसा हाल हो गया है। तो सबसे बड़ा चीज़ है यहाँ बेरोजगारी दूर करना और इंडस्ट्री उद्योग जैसे भी है, जो ग्राफ गिर रहा है, जीडीपी का भी ग्राफ गिरा है, ये सच्चाई बात है। बहुत काफ़ी बीजेपी के शासन में बेरोजगारी बढ़ा है, इस पर ध्यान देना चाहिए प्रधानमंत्री को, ना तो 2024 में इनका समाप्त हो जाएगा, कोई इस बार रोकने वाला नहीं है। दस साल बहुत कुछ होता है, दस साल बहुत कुछ बताता है। प्रधानमंत्री जी राम जी के सहारा मत लीजिए, राम के काम अब हो गया ना। अब ये बात क्यों बोलते हैं रैली में कि हमने राम मंदिर बनवा दिया? राम मंदिर कोर्ट ने डिसीजन दिया, उसका सब पालन कर रहा है, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो सिख हो ईसाई, सब उसका पालन कर रहा है। तो पहले आप देखिए नौजवान लड़का कितना नौजवान पढ़ लिख के तैयार है, कितना मतलब उसका घर के लोग गार्जियन लोग पैसा लगा के खेत बेच के अपना बेटा के पढ़ाया हुआ है, उसको नौकरी नहीं मिल रहा है। आज जंतर मंतर पा के बैठता है, कहीं रेल जाम करता है, कहीं चक्का जाम करता है, हैं। सासाराम में जब भी आप जाते हैं भाषण देने तो बोलते हैं कि सासाराम में राजधानी और दुरंतु जैसा ट्रेन रुकेगा, सासाराम विश्व स्तरीय स्टेशन बनेगा, सासाराम में एयरपोर्ट बनेगा, सासाराम में मेडिकल बेहतर बनेगा। कहाँ कुछ हुआ? आपका बनारस में बगले में ना है, डेढ़ सौ किलोमीटर की दूरी पर है, लेकिन कुछ हुआ नहीं। प्रधानमंत्री जी, मैं यही कहूँगा कि अब से भी कम से कम रास्ता पे आइए और रास्ता पे आके जनता के जो जिस आपको मैंडेट दिया है उस मैंडेट को आपने जनता का बात का पालन कीजिए, उससे भागिए मत। आप पार्लियामेंट में भोजपुरी भाटवा भाषा को आठवां सूची में लाने के लिए कहें, वो भी नहीं आया। आपका मनोज तिवारी जो बीजेपी का अध्यक्ष है वो डेली चिल्लाते थे पहले, सब जो शीला जब मुख्यमंत्री थी या जब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे कि भोजपुरी भाषा को आठवां सूची में जारी कराएंगे। राज्य सरकार पास करके दे दिया पटना से और यहाँ पार्लियामेंट में लटका हुआ है। कॉलोनी को आपने पास किया, कॉलोनी के सबका डिमांड था कि कितना आधुनिक कॉलोनी दिल्ली में पास किया जाए, आपने सही किया। अभी बहुत सारे किराड़ी के तरफ, इधर वजीराबाद की तरफ बहुत फ्लाई ओवर बाकी है, अंडर पास बाकी है। आ, रेल के जाने में और गाड़ी से जाने में रेल फाटक पार करने में एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा आदमी फंस जाता है जाम में। ये से मुक्ति दिलाइए, हर शहर का संविधान निकालिए। मैं तो जहाँ देख रहा हूँ तो यही तो देख रहा हूँ, दिल्ली बिहार से उत्तर प्रदेश, यही मैं घूम के देख रहा हूँ कि कहाँ पर क्या स्थिति है। हर जगह भूखमरी बढ़ा हुआ है।
आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।